Good morning students, standard third, subject Hindi. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है प्रार्थना, प्रेयर। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि बहुत दिनों के बाद बाद आज हमने फिर से प्रार्थना शब्द, प्रेयर शब्द सुना। हम लोग घर पे तो प्रेयर करते ही है, करते हैं ना। आप सबको भी पता है कि हमारा जो जीवन है, हमें जो ये जीवन मिला है वो किसकी मदद से मिला है? भगवान की मदद से मिला है ना। हाँ, तो हम हर रोज सुबह उठते हैं, हमें दो आंखें दी है, दो हाथ दिए हैं, दो पैर दिए हैं, एक बहुत अच्छे हमारे हमें मम्मी पापा भी दिए हैं, दादा दादी, ये पूरी दुनिया भगवान ने दिखाई है। और साथ साथ बहुत ऐसे भगवान ने ऐसे तत्व बनाए हैं, जिस प्रकार से सूर्य, चंद्र, तारे, फूल, ये सब किसने बनाए हैं? भगवान ने ही बनाए हैं। उसको हम बना सकते हैं नहीं ना, वो है भगवान ने बनाए हुए हैं। तो इस प्रकार से हमें एक अच्छी जिंदगी देने के लिए हम हर रोज भगवान को प्रार्थना की मदद से हम उसको thank you बोलते हैं कि भगवान आपने इत, इस, इतनी अच्छी दुनिया मुझे दिखाई है, तो उसके लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूँ या धन्यवाद करती हूँ। तो इसी प्रकार से हम प्रेयर की मदद से भगवान को thank you बोलते हैं। तो यहाँ पे भी एक अच्छी सी आपको प्रार्थना दी गई है, तो आप लोग मेरे साथ पहले गाओगे, बाद में मैं आपको उसका मतलब समझाऊंगी। तो चलो बच्चों, स्टार्ट हो जाओ मेरे साथ गाने के लिए। जिसने सूरज चांद बनाया, जिसने तारों को चमकाया, जिसने फूलों को महकाया, जिसने चिड़ियों को चहकाया, जिसने सारा जगत बनाया, जिसने रची हमारी काया, उस ईश्वर को सदा मनाए, उसे प्रेम से शीस झुकाए, उसे प्रेम से शीस झुकाए। तो ये जो पोयम है, प्रार्थना है, वो किसने लिखी है? सोहन लाल त्रिवेदी। जिसको हम जो पोयम लिखते हैं उसको हम कवि बोलते हैं, और जो पाठ लिखते हैं उसको हम लेखक बोलेंगे। तो यहाँ पे ये प्रार्थना के रूप में काव्य है, तो हम इसको इसको कवि बोलेंगे, ठीक है। तो आप लोगों ने मेरे साथ काव्य भी गा ली, बहुत अच्छी है ना। तो आप लोग घर पे भी ये पूरा है, ये पूरी आप अपनी तरह से घर पे ये पूरी आपको बिना देखे आ जानी चाहिए, ओके। तो चलो सम, समझते हैं इसका मतलब कि भगवान को यहाँ पे कवि है वो किस प्रकार से thank you बोलते हैं।
जिसने सूरज चांद बनाया, यानी कि जिसने सूरज और चंदा को बनाया है, जिसने तारों को चमकाया है। कौन चमकाता है उसको? भगवान चमकाते। हम चमकाने जाते हैं नहीं, वो भगवान ही चमकाते। यानी कि जिसने सूरज, चंदा और तारे को चमकाया है, जिसने फूलों को महकाया है, फूलों को यानी कि खिलाना, महकना यानी खिलाना, कि जिसने फूलों को खिलाया है, जिसने चिड़ियों को चहकाया है, यानी कि वो जो खाती है ना चिड़िया दाना, उसको हम चहकना बोलते। यानी कि जिसने फूलों को खुला, खिलते हुए खिलाया है, जिसने चिड़ियों को खाने को सिखाया है, जिसने सारा जगत बनाया, यानी कि ये जिस, यानी जिसने, यानी भगवान ने ये पूरा जगत बनाई है, दुनिया बनाई है, जिसने रची हमारी काया, काया यानी हमारा शरीर, यानी कि ये जगत जिसने बनाया और जिसने हमारा शरीर बनाया है, ऐसे उस ईश्वर को सदा मनाए, यानी कि ऐसे ईश्वर को आप लोग सदा उसको मनाए रखो, उसे हमेशा प्रेम से शीश, शीश यानी हमारा मस्तक, माथा बोलते हैं ना हम जिसको, उस प्रेम से शीश झुकाना है, यानी कि शीश झुकाना यानी कि उसको thank you बोलना। यानी कि मैं एक बार फिर से समझा दूं कि जिसने सूरज, चंदा और तारे को चमकाया है, जिसने फूलों को और चिड़ियों को चहकना और महकना सिखाया है, जिसने सारा जगत बनाया है और जिसने हमारी काया बनाई है, ऐसे हमारे प्रिय ईश्वर को हम सदा मनाए रखें और उसे हम प्रेम से हमेशा शीश झुकाते रहे। इस प्रकार से यहाँ पे कवि ने प्रार्थना गीत द्वारा भगवान को thank you बोला है। तो समझ में आ गई पूरी पोयम। तो अब आप लोगों को ये इसका स्वाध्याय करना है और ये पूरी पोयम एक बार आप लोगों को नोटबुक में भी लिखनी है। समझ में आया? ओके।